नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel online examination पर। दोस्तों, हम लोग यहाँ पर उत्तर प्रदेश स्पेशल का टेस्ट लगाएंगे और डेली आपका यहाँ पर यूपी के टेस्ट कराया जाता है। प्लेलिस्ट बना दिया है जहाँ पर आप सभी वीडियो देख सकते हैं। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक भी करिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर प्रश्न पूछा गया है कि सुविख्यात चित्र सत्यम शिवम सुंदरम की रचना की थी। सत्यम शिवम सुंदरम की रचना किसने किया था? तो याद रखिए तिरासी का ऑप्शन राइट आपका सही जवाब हो जाएगा सी नंबर, शिवनंदन नौटियाल ने। ठीक है, शिवनंदन नौटियाल ने। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक सुलह कुल उत्सव उत्तर प्रदेश में आयोजित किया जाता है कहाँ पर? तो याद रखिए ये हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक है, ये आपका उत्सव कौन? सुलह कुल। और ये आपका जो मनाया जाता है, आयोजित किया जाता है कहाँ पर? तो आपका ऑप्शन राइट आपका जवाब हो जाएगा डी नंबर आपके आगरा में। ठीक है, ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया आपका। अगला है, अग्रलिखित में से किसने लखनऊ से सांस्कृतिक क्रियाकलापों में योगदान नहीं दिया? तो यहाँ पर लखनऊ के सांस्कृतिक क्रियाकलापों में क्रियाकलापों में योगदान किसने नहीं दिया? तो देखो यहाँ पर आपका बिंदादीन तो है ही, उस्ताद दूल्हे खां भी हैं, लेकिन यहाँ पर मेहंदी ये आपके इससे संबंधित नहीं है। इस प्रकार से ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, ये आपके इससे संबंधित नहीं है। अगला है, चित्रकला की मुगल शैली का आरंभ था। चित्रकला की मुगल शैली का जो आरंभ माना जाता है कब से? तो यहाँ पर ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा बी, हुमायूं से माना जाता है। ठीक है, हुमायूं, ऑप्शन राइट आपका बी। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है। ठीक है, और यहाँ पर दिया है गोविंद साहब। ये गोविंद साहब जो आपका मेला है ये कहाँ लगता है? तो आपके अंबेडकर नगर में लगता है। कैलाश मेला, कैलाश मेला आपके आगरा में लगता है। सैयद सलार मेला, तो सैयद सलार मेला आपका जो लगता है आपके बहराइच में, और शाकुंभरी देवी का मेला लगता है आपके सहारनपुर में। इस प्रकार से ऑप्शन राइट आपका बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार्तिक एक लोक नृत्य है। कार्तिक एक लोक नृत्य है कहाँ का? तो कार्तिक एक लोक नृत्य है आपका बुंदेलखंड का। ऑप्शन राइट आपका हो जाएगा बुंदेलखंड। अगला है, प्रसिद्ध शास्त्रीय गायक भीमसेन जोशी संबंधित हैं। प्रसिद्ध शास्त्रीय गायक भीमसेन जोशी संबंधित हैं, ये आपके कहाँ से संबंधित है? तो याद रखिएगा भीमसेन जोशी का संबंध है किराना घराने से। ऑप्शन राइट आपका बी सही हो जाएगा, किराना घराना। नेक्स्ट क्वेश्चन, कि निम्न में से कौन कथक कलाकार नहीं है? कथक कलाकार नहीं है। देखो बिरजू महाराज, लच्छू महाराज और सितारा देवी ये हैं, लेकिन किशन महाराज आपके कथक कलाकार नहीं हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है। ठीक है, और यहाँ पर आपका दिया गया है पशु मेला। पशु मेला आपका कहाँ लगता है? बटेश्वर में लगता है, ठीक है, बटेश्वर में। अभी बताया था गोविंद साहब मेला अंबेडकर नगर में था, ठीक है। माघ मेला ये आपका कहाँ लगता है? तो आपका माघ मेला लगता है आपके इलाहाबाद में, ध्रुपद मेला आपका वाराणसी में, ठीक है। इस प्रकार से आपका ये बनेगा, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन जो सही जवाब हो जाएगा इक्यानवे का आपका यहाँ पर ए ही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सूची सुमेलित कीजिए। यहाँ पर दिया है लोकगीत है और आपका क्षेत्र दिया गया है, कौन सा क्षेत्र में कौन बोला जाता है? बिरहा। बिरहा जो आपका है पूर्वांचल में होता है, ठीक है, पूर्वांचल में। जो रसिया है, रसिया ये आपके ब्रजभूमि में, आहला, आहला आपके बुंदेलखंड में और कजरी आपके अवध में, ठीक है। इस प्रकार से ऑप्शन आपका थर्ड सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए। यहाँ पर दिया है सीमेंट, और याद देखिए सीमेंट, सीमेंट आपका कहाँ है? तो सीमेंट आपका चुर्क में, ठीक है, चुर्क में। वहीं पर कागज, कागज आपके सहारनपुर में, इलेक्ट्रॉनिक सामान जो होता है आपके कानपुर में, और फर्नीचर आपके बरेली में, ठीक है। इस प्रकार से ऑप्शन राइट आपका ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित करना है, ठीक है। और यहाँ पर दिया है टेराकोटा। टेराकोटा है होता है कि जो कच्चे आ, मतलब बर्तन होते हैं मिट्टी के, उनको पका दिया जाए तो टेराकोटा बोलते हैं। तो यहाँ पर टेराकोटा ये आपके हैं कहाँ पर? तो ये है गोरखपुर। लकड़ी के खिलौने, लकड़ी के खिलौने आपके वाराणसी में। चीनी मिट्टी के बर्तन, चीनी मिट्टी के बर्तन चिनहट में, और कांच का सामान आपकी फिरोजाबाद में। ऑप्शन आपका ए सही हो जाएगा। ओके, अगला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश में लघु एवं मध्यम उपक्रमों को जिसके द्वारा दीर्घकालीन ऋण उपलब्ध कराया जाता है वो आपका कौन सा है? यहाँ पर लघु एवं मध्यम जो आपके उपक्रम है इनके लिए जो दीर्घकालीन ऋण होता है ये आपका जो प्रदान किया जाता है आपके उत्तर प्रदेश वित्तीय निगम के द्वारा। ऑप्शन आपका सी हो जाएगा। अगला है उत्तर प्रदेश में स्कूल ऑफ पेपर टेक्नोलॉजी स्थित है। उत्तर प्रदेश में स्कूल ऑफ पेपर टेक्नोलॉजी कहाँ स्थित है? तो हंड्रेड का ऑप्शन राइट आपका जवाब डी हो जाएगा, सहारनपुर, ठीक है, सहारनपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है उत्तर प्रदेश में विकास परियोजना का शुभारंभ किया गया था। विकास परियोजना का शुभारंभ किया गया था तो ये किया गया था आपके दिसंबर 2005 में। ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा, विकास परियोजना आपके दिसंबर 2005 में शुरू हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है उत्तर प्रदेश ने उच्चतम औद्योगिक वृद्धि दर अंकित की थी। तो उच्चतम औद्योगिक वृद्धि दर जो अंकित हुई थी ये कौन सी पंचवर्षीय योजना में? तो ये पंचवर्षीय योजना है आपकी छठवीं पंचवर्षीय योजना, ऑप्शन बी हो जाएगा। ये आपके औद्योगिक की बात कह रहा है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आगरा शहर की स्थापना किसने की थी? आगरा शहर की स्थापना किसने किया था? तो यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन एक सौ डी नंबर सिकंदर लोदी ने, ठीक है, आगरा शहर की स्थापना सिकंदर लोदी ने। अगला, हर्षवर्धन ने दो महान धार्मिक सम्मेलनों का आयोजन कहाँ किया था? तो हर्षवर्धन ने दो महान धार्मिक सम्मेलन जो कराया था ये आपके देखो कन्नौज में और आपके प्रयागराज में। तो इस प्रकार से ऑप्शन राइट आपका ए हो जाएगा। अगला है कुशीनारा, जो कि वर्तमान में नाम है कुशीनगर की राजधानी, किसकी राजधानी थी? कुशीनारा किसकी राजधानी थी? तो 105 का सही जवाब यहाँ पर जवाब हो जाएगा सी नंबर, ये मल्लों की थी, ठीक है। कुशीनारा किसकी? तो मल्लों की राजधानी थी। अगला है महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण कहाँ हुआ था? इजी क्वेश्चन है। महात्मा बुद्ध का महापरिनिर्वाण 106 का ऑप्शन राइट और 106 का ऑप्शन राइट आपका सी हो जाएगा आपकी कुशीनारा में या कुशीनगर में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है महात्मा बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ? महात्मा बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ? 107 का जवाब और 107 का ऑप्शन राइट आपका सही जवाब हो जाएगा बी नंबर, लुम्बिनी में हुआ था, ठीक है, लुम्बिनी। अगला है 1 नवंबर अठारह सौ अट्ठावन ईस्वी को महारानी घोषणा पत्र को इलाहाबाद में किसने पढ़कर सुनाया था? तो यहाँ पर 108 का ऑप्शन आपका सही क्या हो जाएगा? तो याद रखिए ये आपका घोषणा पत्र सुनाया था लॉर्ड कैनिंग ने, ठीक है, लॉर्ड कैनिंग ने सुनाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कानपुर षड्यंत्र मुकदमा किस आंदोलन के नेताओं के विरुद्ध था? कानपुर षड्यंत्र मुकदमा, और यहाँ पर ये जो आपका था भाई 109 का ऑप्शन राइट सही जवाब हो जाएगा सी नंबर, ये आपका साम्यवादी आंदोलन, ठीक है। कानपुर षड्यंत्र मुकदमा किस आंदोलन के नेताओं के विरुद्ध? तो आपके साम्यवादी आंदोलन। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है चौरी चौरा घटना कब घटी? चौरी चौरा घटना कब घटी? 110 का जवाब, तो चौरी चौरा घटना 110 का ऑप्शन राइट आपका सही जवाब हो जाएगा यहाँ पर ए नंबर 5 फरवरी 1922 ईस्वी को घटी थी। अगला क्वेश्चन है उत्तर प्रदेश के किस शहर को सल्तनत काल में पूर्व का सिराज कहा जाता था? ये क्वेश्चन आपके यूपीपीसीएस यूपीपी में बहुत बार पूछा गया है और यहाँ पर इसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। नेक्स्ट पार्ट में इसका जवाब देखने को मिलेगा। डेली यहाँ पर टेस्ट कराया जाता है, आप लोग भी डेली के डेली यहाँ पर रिवीजन करते चलिए, ठीक है। और एग्जाम में आप लोगों का सर्व सर्वोपरि आपका प्रदर्शन होना चाहिए भाई, ठीक है, तभी मज़ा आएगा। पहले से मेहनत करेंगे तो आपको 100% सफलता मिलेगी, ठीक है। मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।